हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं यस प्राइमरी मार्केट के बारे में। IPO टोटल चार IPO यहाँ पे आ रहे हैं, बट उस चार में से एक ज़बरदस्त IPO फिलहाल हम लोग को बाजार में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो वो कौन सा IPO है तो हर किसी को यहाँ पे पता है, DCX SYSTEM LIMITED। ये जो IPO है दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त अट्रैक्टिव हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, इस वीडियो में यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ, जैसे कि आपको पता है कि क्या इस IPO में हम लोगों ने अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पॉइंट नंबर टू, यहाँ पे अगर आप अप्लाई करने जाते हो तो उसके साथ आपको कौन सी यहाँ पे एक ऐसी अनअवॉइडेबल रिस्क लेनी पड़ेगी वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो उसके हिसाब से आप अकॉर्डिंगली डिसीजन ले पाओगे। LATEST GMP GREY MARKET PREMIUM यहाँ पे क्या चल रहा है इससे रिलेटेड भी बातें मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे ज़रूर रखूंगा। एंड क्या ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है एंड क्या हम लोगों ने जाना चाहिए, तो आपके जितने भी सवाल है ए टू जेड इसी वीडियो में आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाले। तो पेशेंस के साथ पूरा वीडियो को यहाँ पे देख लेना। तो चलिए थोड़ा फॉर्मेलिटी कर लेते, कंपनी है क्या वैसे तो हर किसी को यहाँ पे पता ही है, बट फिर भी थोड़ा फटाफट कवर कर लेते। तो आप देख सकते हो DCX SYSTEM LIMITED is among the leading Indian players in the manufacture of electronic sub system and cable harness. And अगर इस कंपनी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसकी जो शुरुआत थी वो 2011 से हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड ओवरऑल जो इनका जो क्षेत्र हम लोगों को देखने को मिल जाता है, सेक्टर देखने को मिल जाता है, वो है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो aerospace and defence manufacturing projects ये कंपनियां यहाँ पे हैंडल करती है। तो बहुत मतलब इनसे रिलेटेड काम डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि जैसे कि 2020 में the company commission a new manufacturing facility at hitech defence and aerospace park SEZ in Bengaluru Karnataka. So दोस्तों ये सेक्टर मतलब जिस सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है वो डिफेंस से रिलेटेड हम लोग को चीज़ें डिफेंस एरोस्पेस से रिलेटेड काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड फिलहाल की अगर हम लोग माहौल की बात करें राइट, तो आप सभी लोगों को पता है फिलहाल का जो सेक्टर है डिफेंस सेक्टर ये बहुत ही प्राइम लेवल पे यहाँ पे चल रहा है। और क्यों नहीं चलेगा, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है डिफेंस सेक्टर कब भागता है, जब सरकार आपको यहाँ पे मैक्सिमम जो कॉन्ट्रैक्ट्स है वो डोमेस्टिक लेवल के ही यहाँ पे देते हैं। मतलब जो भी चीज़ें पहले होती थी हम लोग क्या देखते थे, डिफेंस से रिलेटेड हम लोग इंपोर्ट करते थे, अभी सरकार ने धीमे धीमे इंपोर्ट करना कम कर दिया है एंड ज़्यादा से ज़्यादा यहीं पे डोमेस्टिक लेवल पे कारोबार यहाँ पे बढ़ चुका है। तो ऑर्डर बुक बहुत बढ़ चुके हैं डिफेंस वाली जितनी भी कंपनियां हैं, चाहे आप बी ई एल को देखो, चाहे आप हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड को देखो, राइट, उनके थोड़ा सा अगर आप पढ़ोगे ऑर्डर्स बुक्स को, आप जज करोगे तो आपको अंदाज़ा आएगा कि उनका ऑर्डर बुक सॉलिड बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे सरकार उनको ऑर्डर्स यहाँ पे दे रहे हैं। एंड ऐसे वक्त में डिफेंस से ही जुड़ी हुई कंपनी अपना IPO ला रही है, तो डेफिनेटली IPO लाना मतलब क्या होता है, उनको फंडिंग की ज़रूरत होगी होगी, राइट। अभी देखना पड़ेगा कि ये फ्रेश इशू कितना है, ओ एफ एस है या फिर पूरा ओ एफ एस है या फिर फ्रेश, प्रोबेबली ऐसा लगता है कि फ्रेश इशू यहाँ पे रहेगा, क्योंकि कंपनी के पास पैसा यहाँ पे जाना चाहिए, तब जाके वो अपना जो टारगेट्स है डिफेंस रिलेटेड काम करना चाहते हैं उसको वो फुलफिल यहाँ पे कर पाएंगे। ठीक है, थोड़ा और आगे यहाँ पे बढ़ लेते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें सो DCX SYSTEM की बात करें, इनके पास 26 कस्टमर्स है एंड खास करके आप देख सकते हो इसराइल, यूएस की बात करें, कोरिया की बात करें, इंडिया तो रहेगा ही रहेगा, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इंक्लूडिंग सर्टन फॉर्चून 500 कंपनीज भी इनके हम लोग को पोर्टफोलियो में फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। ये वाला तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फॉर्चून 500 मतलब बड़ी कंपनियां, एंड ये इतना इजीली आप लोगों के साथ डील नहीं करती है। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि हाँ, कंपनी को यहाँ पे आप चाहो तो डीपली स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी ने अपने बिजनेस के बारे में ही बताया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी के जो कस्टमर है जिसमें डोमेस्टिक है, इंटरनेशनल भी है, प्राइवेट भी है, पब्लिक भी है, ये सारी चीज़ें बताइए। ठीक है, थोड़ा हम लोग अभी और आगे बढ़ लेते हैं। देन आप देख सकते हैं इनके की कस्टमर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ऐसी कंपनीज इनके साथ हम लोग को, मतलब इनके जो कस्टमर है वो हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन बी ई एल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को कस्टमर का भी पोर्टफोलियो इनका फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इनके रेवेन्यू क्या है इसके ऊपर हम लोग थोड़ी देर बाद में यहाँ पे आ जाएंगे। देन अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि कंपनी की अगर हम लोग बात करें फिलहाल तो सिस्टम इंटीग्रेशन, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो रडार सिस्टम रहता है, सेंसर्स, उसी के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की अगर हम लोग बात करें, मिसाइल्स की बात करें, कम्युनिकेशन सिस्टम की बात करें, इसमें ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। केबल एंड वायर हार्नेस की अगर हम लोग बात करें, इसमें कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें कंपनी का फाइनेंशियल, सो फाइनेंशियल की बात करें तो सबसे पहले आप देख सकते हैं टोटल कर्जा कंपनी की अगर बात करें तो पहले लगभग 134 के आसपास का कर्जा देखने को यहाँ पे मिल रहा था, जो नेक्स्ट साल हम लोग को 136 तक यहाँ पे थोड़ा बढ़ते हुए देखने को मिला। एंड अभी तक अगर हम लोग जून तक की बात करें तो एक नीचे आके 112 करोड़ यहाँ पे हो चुका है। सो ये अभी तक का जितना भी डेटा हम लोगों ने देख लिया, ये पूरा 12 मंथ का डेटा था, ये भी 12 मंथ का डेटा था। एंड जो लास्ट वाला जो हम लोगों ने डेटा देखा है वो अप्रैल मई जून, ये केवल 3 मंथ का ही डेटा है। तो इस डेटा को ऊपर के 12 मंथ्स के डेटा के हिसाब से डायरेक्टली कंपेयर मत करना, गलत इंटरप्रिटेशन यहाँ पे हो सकता है। सो चलिए ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग बात करें कंपनी का पैट प्रॉफिट की बात करें तो 9.74 सीआर की बात करें तो देन उसके बाद 29 यहाँ पे तो बहुत अच्छा बिजनेस यहाँ पे किया है। एंड जैसे मैंने आपको बताया ये 12 मंथ का है एंड अभी ये जो नेक्स्ट डेटा है ये केवल 3 मंथ का ही डेटा है, तो डायरेक्टली कंपेयर मत करना यहाँ पे, वरना गलत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस, रेवेन्यू की बात करें, असेट की बात करें, पैट की बात करें तो अच्छा ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ऑब्जेक्टिव ऑफ द इशू, जैसे मैंने शुरुआत में बोला था कि क्या ये कंपनी इसीलिए IPO यहाँ पे ला रही है कि कंपनी को पैसा यहाँ पे मिलेगा या फिर प्रमोटर के जेब में पैसा जाएगा, तो इसमें ये सारी चीज़ें हम लोग को पता चलेगी। तो आप देख सकते हो कंपनी ने बताया कि ये देखिए लिखा हुआ है कि फ्रेश इशू से रिलेटेड उन्होंने बातें यहाँ पे की है, मतलब फ्रेश इशू का साइज़ यहाँ पे ज़रूर रहेगा। तो पैसे जो ये IPO के थ्रू पैसे इकट्ठा करेंगे तो उसका करेंगे क्या, तो सबसे पहले जो कर्जा रहेगा उसका कुछ पेमेंट यहाँ पे करेंगे, ऐसा लिखा हुआ है। देन यहाँ पे वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट रहती है कंपनी के लिए, उसके लिए इस्तेमाल करेंगे। देन कुछ पैसा आप देख सकते हैं इन्वेस्टमेंट करेंगे, उनकी खुद की ही होली ओनेड सब्सिडरी है, उनमें यहाँ पे करेंगे प्रोजेक्ट से रिलेटेड, कैपिटल एक्सपेंडिचर से रिलेटेड, ठीक है, एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए पैसे का इस्तेमाल करने वाले। फाइन। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे तो IPO से रिलेटेड कुछ डिटेल्स है, इसको हम लोग थोड़ी देर बाद देख लेते हैं। फेस वैल्यू 2 का यहाँ पे रहने वाला है। प्राइस देखेंगे 197 टू 207, हर किसी को अभी पता है, हर कोई कट ऑफ प्राइस पे ही क्या करता है यहाँ पे अप्लाई करने यहाँ पे जाता है। 72 का लॉट साइज आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इशू साइज यस 500 करोड़ का ये IPO है टोटल, एंड इस 500 करोड़ में से बहुत बढ़िया बात है 400 करोड़ मिलेंगे कंपनी को, तो ये बहुत ही एक्चुअल में जेन्युइनली अच्छी बात है। 100 करोड़ जाएंगे प्रमोटर जो रहेंगे, जो इसमें एग्जिट होना चाहते हैं उनके जेब में। तो चलिए कोई बात नहीं, 400 करोड़ मैक्सिमम पैसा कंपनी को मिलने वाला है, तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि डिफेंस में ये कंपनी अपने बिजनेस को बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे इस पैसे का अच्छी तरीके से इस्तेमाल करेगी, तो बहुत अच्छा खासा फायदा उठा सकते हैं। एनएसई बीएसई दोनों के ऊपर ये लिस्ट होने वाला है। साइज की बात करें यहाँ पे IPO की तो क्यूआईबी के लिए 75% के आसपास है। देन एच एन एक्स की बात करें तो 15% है एंड रिटेल के लिए केवल 10% है। सो यहाँ पे शायद से ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोग यहाँ पे दुखी ही रहने वाले हैं, क्योंकि IPO तो बहुत ही अट्रैक्टिव क्लियर कट नज़र यहाँ पे आ रहा है, कंपनी बहुत अच्छी है बट साइज बहुत ही कम है 10%। सो ओवर सब्सक्राइब होने के पूरे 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 चांसेस यहाँ पे बनते हैं एंड यहाँ पे IPO अलर्ट होने के चांसेस बहुत ही रेयर है, केवल 10% है। चलिए ठीक है, अभी हम लोग कर भी क्या सकते हैं। देन अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा और आगे आते हैं तो आपको टाइम टेबल मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इकतीस को ये IPO ओपन होने वाला है। क्लोज कब हो जाएगा, 3 दिन ही रहता है, मतलब सेकंड को यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। देन बेसिस ऑफ अलॉटमेंट 7 तारीख को आपको पता चलेगा आपको IPO लगा कि नहीं लगा। नहीं लगा तो 9 तारीख को रिफंड मिल जाएगा, अगर 9 तारीख को नहीं मिला तो थोड़ा आगे पीछे होता है, हर किसी को यहाँ पे पता है। 10 तारीख को अकाउंट में आपके शेयर्स, डीमैट अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे एंड 11 नवंबर को एक और नई कंपनी Stock Market में लिस्ट यहाँ पे हो जाएगी।
सो, यहाँ पे एक दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चलो मैं अभी ही कवर कर लेता हूँ कि क्लोजिंग डेट कब है। बहुत ध्यान से सुन लेना, अभी तक जो मैंने बोला है ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, एक फॉर्मेलिटी थी, अभी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको डिसीजन लेना है, अगर आप LISTING GAIN के हिसाब से अगर आप आगे यहाँ पे बढ़ रहे हो, अभी LISTING GAIN के लिए जाना है तो सर GREY MARKET PREMIUM कितना चल रहा है, तो दोस्तों फिलहाल इसका ग्रे मार्केट चल रहा है 35% के आसपास, अप्रॉक्स 35%। ये फ्लक्चुएट होता रहता है, ये कल 30 भी हो सकता है, ये कल 40 भी जा सकता है, मार्केट की सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। बट अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तभी तो है ये 35% के करीब, जो कि एक डिसेंट हम लोग बोल सकते हैं GREY MARKET PREMIUM है। 35% के लिए जाना कोई बुरी बात तो यहाँ पे नहीं है। सो दोस्तों अगर आप GREY MARKET PREMIUM के चलते अगर इस IPO को अप्लाई करने जा रहे हो तो एक आपको वार्निंग वाला साइन मैं आप लोगों को जरूर देना चाहूँगा। वार्निंग मतलब देखिए, बाजार में आप सभी लोगों को पता है अगर यहाँ पे अच्छी खासी गिरावट हुई मान लीजिए तो शेयर्स के प्राइस गिर जाते हैं तो GREY MARKET PREMIUM भी यूजुअली गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। सो यहाँ पे क्लोजिंग डेट देखिए क्या है, 2 नवंबर है। एंड दोस्तों 2 नवंबर मतलब शाम तक IPO क्लोज हो जाएगा। एंड उसके बाद 2 नवंबर को आपको पता है एफओएमसी की बैठक है, उसका आउटकम रात में आने वाला है। प्लस अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट दिन 3 नवंबर को हमारे आरबीआई के एमपीसी की बैठक का आउटकम है। अभी उसमें क्या होगा किसी को नहीं पता है। अभी एफओएमसी की बैठक में रेट हाइक होना ही होना है, हर किसी को पता है। तो उसके चलते बाजार क्या रिएक्शन देगा नोबडी नोज। तो ये एक ऐसी रिस्क है जिसके ऊपर ना तो आपका और ना तो मेरा कंट्रोल है। तो अगर आप यहाँ पे GREY MARKET PREMIUM को देखकर अगर यहाँ पे आप इन्वेस्ट करने जा रहे हो तो ये रिस्क आपको पता होनी चाहिए। मैं अगेन कह रहा हूँ ये रिस्क मेरे हाथ में नहीं है। अगर आप ये पूछोगे सर फिर मैं अप्लाई करूँ या नहीं करूँ, किसी को भी नहीं पता। अगर एफओएमसी मान के चलिए अगर 100 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक कर दे तो चांसेस तो रेयर है, हो नहीं सकता, बट फिर भी तो फिर डेफिनेटली बाजार में बहुत बड़ी हलचलें हो सकती है। एंड एमपीसी की बैठक का भी आउटकम नोबडी नोज कि क्या आने वाला है, कि सिर्फ एक नॉर्मली यहाँ पे सरकार को वो, अ, इन्फ्लेशन से रिलेटेड डिस्क्लोजर देने वाले हैं या फिर वो भी रेट हाइक से रिलेटेड कोई सरप्राइजिंग मूवमेंट लेकर आ जाए, किसी को भी नहीं पता। तो इसके चलते जो GMP है दोस्तों वो बहुत कुछ हद तक 2-3 तारीख को नवंबर को फ्लक्चुएट होने वाला है। एंड खराब बात यही है कि ये IPO उसके पहले क्लोज होने वाला है। सो ये एक ऐसी अनअवॉइडेबल रिस्क है, जैसे मैंने बोला ना आप कुछ नहीं कर सकते एक बार अप्लाई करने के बाद, तो वो दिमाग में रख के आप लोगों ने यहाँ पे अप्लाई करना है। अभी उसके बाद अगर कुछ मार्केट गिर गया, GREY MARKET PREMIUM नीचे आ गया तो वो झेलना पड़ेगा। तो ये प्रैक्टिकल फैक्ट बात है जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई है, तो उसके हिसाब से आप लोगों ने यहाँ पे डिसीजन यहाँ पे लेने हैं। IPO खराब नहीं है इतना तो मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। अभी मार्केट की कंडीशन क्या चलेंगे उस दिन के लिए ये कि-, कोई भविष्यवाणी अभी पहले से ही करके यहाँ पे नहीं रख सकता, ठीक है। देन थोड़ी देर बाद अभी वापस आ जाते हैं। देन कुछ फॉर्मेलिटीज़ है, जैसे कि अगर आप रिटेल कैटेगरी में जाते हो तो 15,000 के आसपास रहता है, देन मैक्सिमम 2 लाख के नीचे रहते हैं। देन एच एन आई में जाना है स्मॉल के हिसाब से, सो आप देख सकते हो यहाँ पे। एंड, अ, एच एन आई की भी अगर हम लोग यहाँ पे मिनिमम हायर एंड बिग की अगर हम स्मॉल की बात करें तो वो भी डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है। प्रमोटर की बात करें तो आप देख सकते हैं 98 था, पोस्ट इशू 73 यहाँ पे हो जाएगा। स्टिल डिसेंट शेयर होल्डिंग उनके पास हम लोग को जरूर देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो ओवरऑल अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो ये IPO खराब नहीं है, प्लस ये कंपनी भी खराब नहीं है, मतलब ये लिस्ट होने के बाद भी फ्यूचर में आप जरूर इसको कंसिडर कर सकते हो, राइट। बट अगर आप सिर्फ यहाँ पे GREY MARKET PREMIUM के चलते ही मैक्सिमम लोग इसी को टारगेट करते हैं, LISTING GAIN लेके फटाफट एग्जिट करने की बात करते हैं, फिर भी आप चाहो तो इसके लिए जा सकते हैं, एक डिसेंट IPO है, राइट। बट जैसे मैंने आप लोगों को बताया वो 2 और 3 तारीख को क्या होगा किसी को भी नहीं पता है। जैसे कि एसबीआई कार्ड आपको याद होगा, अच्छा IPO था, बट सडनली कोविड आ गया एंड उसकी लिस्टिंग खराब हो गई। सो ये एक ऐसी चीज़ रहती है जो हमारे हाथ में नहीं रहती, तो वो आप लोगों ने दिमाग में रखकर यहाँ पे चीज़ें डिसाइड यहाँ पे करनी है, क्योंकि अभी भी देखा गया तो आज अगर मतलब ये कल लिस्ट होता है तो 35% या फिर 40% प्रीमियम पे भी हो सकता है। सो GREY MARKET PREMIUM खराब नहीं, इसके हिसाब से आप चाहो तो आगे बढ़ सकते हो, बट रिस्क मैंने 4 बार रिपीट किया है दोस्तों, वो आप लोगों ने यहाँ पे डिसीजन उसके हिसाब से यहाँ पे लेना है। सर क्या आप पर्सनली अप्लाई करने जाओगे? 99% मैं भी खुद यहाँ पे अप्लाई करने के लिए यहाँ पे जाने वाला हूँ, क्योंकि कंपनी इतनी भी खराब यहाँ पे नज़र यहाँ पे नहीं आ रही है। बट फिर भी यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे, कल तो यहाँ पे अप्लाई नहीं करेंगे, सेकेंड डे या फिर थर्ड डे के अर्ली स्टेज पे ही मैं अप्लाई करने यहाँ पे जाता हूँ। तो मेरा भी जो फाइनल डिसीजन रहेगा मैं आप लोगों को बता दूंगा, क्योंकि कल परसों थोड़ा मार्केट चलने तो देख लेते हैं क्या मोमेंटम यहाँ पे रहता है, लेटेस्ट GREY MARKET PREMIUM क्या रहता है। बट 99% जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे ये IPO अच्छा है, यहाँ पे आप LISTING GAIN के लिए भी इसके बारे में विचार यहाँ पे कर सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो जरूर बड़ी लंबी हो चुकी है, बट जितने इंपॉर्टेंट रिक्वायर्ड पॉइंट्स थे वो सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।